कि आप कुछ ना करने से अच्छा कुछ तो करके आएंगे। और अगर आपका आपका मतलब कि एग्जामिनर का थोड़ा सा लीनियंट अगर क्वेश्चन पेपर आया और तीनों क्वेश्चन करके आ गए और अच्छे से हो गया, कोई नहीं रोक सकता। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं अनुज कुमार सिंह बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Shiksha Dham में। आज की वीडियो लाने का क्या पर्पस है, आप ध्यान से देखिए, ध्यान से समझिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट की क्वेरी आ रही है सर हमें कुछ ऐसा बताओ जो कि एग्ज़ाम के टाइम पे रिवाइज़ करें और अच्छे से रिवाइज़ कर पाएँ, टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, कॉर्पोरेट पूरा उलझा रखा है हमें। तो मैं ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आपको सारी बातें बता देता हूँ। देखिए हमारे पास ना नॉर्मली पाँच यूनिट है। कुछ स्टूडेंट का कमेंट भी आया कि सर सिलेबस क्या चेंज हो गया है, कुछ यूट्यूब पे सर्कुलेट हो रहा है, कुछ कहीं सर्कुलेट हो रहा है, उन सबको बंद करिए, कुछ भी चेंज नहीं है, वही है, उसी को वो घुमा फिरा के बस बता रहे हैं। पाँच यूनिट है और एग्जामिनर के पास पूछने का राइट्स भी पांच क्वेश्चन का है। आप समझ जाइए, आप मेरे से, आप खुद समझदार हैं कि अगर पांच यूनिट है और पांच क्वेश्चन आएगा तो हर एक यूनिट में से एक क्वेश्चन आएगा। पहले यूनिट में ये चैप्टर की लिस्ट है, दूसरे यूनिट में सिर्फ एक फाइनल अकाउंट है, इसका मतलब ये पंद्रह नंबर का आएगा, एक ही चैप्टर है, पंद्रह का आएगा आएगा। तीसरे यूनिट में कैश फ्लो है, एक ही चैप्टर है, ये भी आएगा। चौथे यूनिट में एमलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन है, रिकंस्ट्रक्शन बहुत आसान है, जिन बच्चों ने कर लिया उनको पता होगा, ये भी पंद्रह का आ जाता है। पांचवें नंबर पे होल्डिंग सब्सिडरी है, ये भी पंद्रह का आता है। तो सर मैं उन बच्चों के लिए ये वीडियो नहीं है बिल्कुल भी जो कि शुरू से पढ़ रहे हैं, वो तो सब पढ़ते आ रहे हैं, सब कुछ पढ़ रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं बिल्कुल। उन बच्चों के लिए बोलना चाहता हूँ जो लास्ट के दस दिन में स्टार्ट किया है और वो कंफ्यूज है थोड़ा बहुत, उनके लिए। और तो क्या करना है आपने, एक फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन करना है, अच्छे से करना है फाइनल अकाउंट का, लिख लिख के करना है। और एक क्या करना है आपको, कैश फ्लो स्टेटमेंट का, वही ट्वेल्थ वाला। फाइनल अकाउंट के अंदर एडजस्टमेंट वही है जो कि आपने करे हैं फर्स्ट ईयर में और आपने सिंपल करे हुए इलेवंथ क्लास में, depreciation, prepaid, outstanding. Cash flow का क्वेश्चन करिए, दो क्वेश्चन करेंगे और एक रिकंस्ट्रक्शन का करिए, तीन क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएंगे, कुछ पॉइंट डिफिकल्ट आ सकता है, लेकिन हाँ पेपर अटेम्प्ट करोगे और पासिंग मार्क्स आ जाएंगे आपके, पास हो जाओगे आप। मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही पर्पस है, क्योंकि वो बच्चे जो कि अभी इस टाइम पे स्टार्ट कर रहे हैं, जो स्टार्टिंग से मेरे से पढ़ रहे हैं क्लास, डेफिनेटली उनके ना अच्छे मार्क्स आएंगे, आएंगे डेफिनेटली, वो मैं जानता हूं आप कितनी मेहनत कर रहे हो।
तो उनके मार्क्स आएंगे जो स्टार्टिंग से लेके चल रहे हैं, यूट्यूब पे हैं चाहे एप्लीकेशन पे हैं, जैसे भी हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो बस आपको यही बताना था कौन कौन सा स्ट्रेटेजी है। सर इन चैप्टर में टोटल ओवरऑल स्ट्रेटेजी देखिए, जिसने ये सारा कर रखा है वो करें, जिसने ये कर ही नहीं रखा अब हाथ लगाने का मौका गया, अब ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, तीन चैप्टर करके छुट्टी जय राम जी के चलेंगे एग्जाम में, जितना आता है बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे और वापस आ जाएंगे। थ्योरी की बात रही सर, थ्योरी इसी में से आएगा, एमलगमेशन में से मैं आपको नोट करवा दूंगा, थ्योरी कल तक आ जाएगी। होल्डिंग सब्सिडरी आप सभी के लिए मैं डालूंगा यूट्यूब पे, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं डाल रहा, आप सभी के लिए डालूंगा और डालना ही में बस थोड़ा टाइम लगेगा, कन्वर्ट करूंगा, कन्वर्ट करके डाल दूंगा मैं, ठीक है। अब रही बात सर, एक मैं बहुत बड़ी और बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट लेके आना चाह लेके आया हूं मैं आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। क्या अनाउंसमेंट है सुनिएगा ध्यान से। मैं एक क्विक रिवीजन लेके आ रहा हूं आप लोगों के लिए कॉर्पोरेट के लिए। जैसे कि मैंने क्या करा, एक ये चैप्टर कराया, एक ही क्वेश्चन इसके करवाऊंगा जिसमें सारे कॉन्सेप्ट आ जाएंगे। इस यूनिट का एक क्वेश्चन करवाऊंगा जिसमें सारे कॉन्सेप्ट आ जाएंगे। इस क्वेश्चन का एक यूनिट जिसमें सारे क्वेश्चन, इसका एक यूनिट, मतलब हर एक का एक ऐसा क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूं जिसमें सारा यूनिट हो जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन भी दबाइए, और जैसे रहे आप एक बार दिन में ज़रूर देख लें कि कोई नया वीडियो तो नहीं अपलोड हुआ है। वीडियो सर मैं रात में अपलोड कर रहा था, लेकिन अब कल से जो है वो मैं दिन में अपलोड करना चालू करूंगा ताकि आपको बेनिफिट मिले। कन्वर्ट करने का मैं रात में कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो बस आपको यही बताना था प्यारे स्टूडेंट, और आप पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। और कोई बच्चा अगर कहता है ना सर दो दिन में कैसे पास हो जाए, तीन दिन में, तो देखो बच्चे corporate account है और सच्चाई ये है, आप कमेंट में लिख दीजिए, कोई बच्चा जो देख रहा है ना मेरे इस वीडियो को, जो पहली क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, शेयर कैपिटल के दस सोलह क्लासेस देखी हैं, बायबैक देखी हैं, जो लगातार देखते हैं, उनकी हालत पूछिए, लिटरली उसने वहाँ से अब तक किया है, सिलेबस कितना बड़ा है वो खुद बता देंगे। कमेंट में जो देख रहे हैं ना, आप बताना सिलेबस कितना बड़ा है, और आप स्टार्टिंग से करके आ रहे हो तो कॉन्सेप्ट कितने सारे हैं और अभी भी रहते हैं सीरियसली। तो आप जो दस दिन में आ रहे हो ना, तो आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट होना और फिर बहुत अच्छे मार्क्स लाना, देखिए पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन मैं मैक्सिमम कोशिश करूंगा कुछ सेलेक्टिव अप्रोच ये करके जाएं, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएगा। ये मैं पहले ही बता दूं, एक अप्रोच है कि आप कुछ ना करने से अच्छा कुछ तो करके आएंगे। और अगर आपका आपका मतलब कि एग्जामिनर का थोड़ा सा लीनियंट अगर क्वेश्चन पेपर आया और तीनों क्वेश्चन करके आ गए और अच्छे से हो गया, कोई नहीं रोक सकता आपको, पास हंड्रेड परसेंट। तो तीन चैप्टर कितने दिन में हो सकते हैं आपके? तीन दिन में। और हमारे पास बच्चे कितने अभी? चार दिन है, ठीक है। तो तीन दिन के हिसाब से प्लानिंग था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सभी के ऊपर जो मैं रिवीजन सीरीज़ लेके आ रहा हूँ, मैं बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। Thank you so much, आपको बस यही इंटीमेट करना था मुझे।